आज हम इंडियन सिविलाइजेशन और कल्चर चैप्टेर वन इसका टेक्स्ट पढ़ेंगे तो चलिए बडियो शुरू करते हैं इंडियन सिविलाइजेशन और कल्चर यह महात्मा कांधी के द्वारा लिखा गया है और सबसे पहले हम टाइटल को समझ लेते हैं टाइटल में दू टर्म एक सिविलाइजेशन और एक कल्चर इन्हें समझना बहुत जोड़ी दे सिविलाइजेशन का जो अर्थ होता है वह एक ऐसा समाज जो पूरी तरह से डेवलप हो और ऑर्गेनाइजड हो यानि मानो सवता कि ऐसी अवस्था जो बिक्सित और संगठित हो और जिसकी संस्क्रीती जो बहुत रिच हो और इसकी जीवन पत्ती भी हाईली डेवलाप्त हो डैट इस सिविलाइजेशन बट इफ टॉक अबाउट कल्चर डैट इस दे कस्टम्स बिलीफ और आइडियास ऑफ पर्टिकुल जिवास जिए की पर्थाएं या विचारधाराएं या आइडियाज यह जो है यह कल्चर या संस्क्रीत जो है यह कल्चर होता है ओके तो इंडियन सिविलाइजेशन कंछ्र यहाँ पे भारतिय सभता और संस्क्रीती की जो है पूरी बाद महाद्मा गांधी के दुरा की विस्टन सिविलाइजेशन का अगर आप मैप देखेंगे तो मैप में यूरोप जो है वह इंडिया से विस्ट की तरफ पड़ता है इसलिए उसे हम विस्टन सिविलाइजेशन कहते हैं या यूरोपियन सिविलाइजेशन कहते हैं तो यहां पर पूरी तुलना हुई है और ज पॉपुलर्ली नून एज बापु और दा फादर अफ नेशन वाज मोरा स्प्रीचुरल लीडर दैना पॉल्टिशियन मोहंदा स्क्रमचन गांधी जिनका जैनम जो है 1869 और ही वोस डाइड इन 1948 ओके यह जो है यह लोगपरिये थे बापु और राष्ट्ट पिता के नाम से फादर आफ नेशन और यह सिर्फ एक पॉल्टिशियन नहीं थे वो पॉल्टिशियन से कहीं अधिक जो एक स्प्रीचुल लीडर थे प्रीचुल आत्मिक जो Emotion का क्यार करें किसी के फिलिंग का क्यार करें जिसकी फॉट्ट डीप हो जो धार्मिक परविर्ति का हूँ उसे spiritual कहते हैं तो महात्मा गांधी के अंदर या परविरती थी He successfully used truth and non-violence as the chief weapon against the British rule in India and help India gain independence उन्होंने जो है दो मुख weapons हथियार का इस्तमाल किया जो truth सत और अहिंसा था और जिस से उन्होंने भारत को जीत दिलाई from 1915 till 1948 he completely dominated Indian politics Indian politics पे जो है 1915 से 1948 तक पूरी तरह से उनका परभाव रहा His autobiography My Experiment with Truth and the numerous article that has wrote for young India and the speeches that he delivered on different occasion reveals reveal him not only as an original thinker but also as a great master of chest idiomatic English उनकी जो autobiography है My Experiment with Truth और इसके अलावा उन्होंने बहुत से लेख जो है Young India एक पत्री का एक मैकजीन है उसमें उन्होंने लिखा और उनके बहुत से भासन जिसे उन्होंने दिया different occasion बहुत से औसर पर और यह जो है पूरी तरह से reveal करता है कि वह एक original thinker सिर्फ एक original thinker ही नहीं थे इसके साथ साथ वह एक master थे और वह भी महान master प्यूर विशुद ओके idiomatic English idiomatic English मुहावरेदार English के बारे में उनकी काफी जनगारी थी इसमें गांधी जी ने बात जो की है वह मजबूत नियू की बात की है ओके Indian civilization की जो पूरी तरह से सफलता के साथ passage of time बिभिन समय में बिलकुल खाड़ा रहा सहता रहा ओके गांधी जी talks about the sound foundation of Indian civilization which has successfully withstood the passage of time इसमें गांधी जी जो है एक मजबूत नियू की बात करते है जो Indian civilization की है जो काफी वक्त अंतराल के बाद भी बिलकुल वैसे का वैसे ही रहा ओके दो विस्टन सिविलाइजेशन विच हज दा टेंडेंसी तो प्रिविलेज मैटरियलीटी चैन नोट मैच दा इंडियन civilization that elevates the moral being विस्टन सिविलाइजेशन जिसकी परविर्ति यह है जो विशेश अधिकार देता है मैटरियलीटी को मैटरियल वस्तु भौतिक सुख को जबकि इंडियन सिविलाइजेशन में जो है मुरिलीटी को ज़्यादा तरजिय दी जाती है तो यहां पर जो इंट्र दच्शन में हमने पिढ़ हा ओके दात एक स्कार्मचंड गांधी जो है उनका जन 1869 लेगानबी네 इन डरी इन ने प्रहल लिए नोन एस बातू गेलाइश्ग स Свिल आइस ग जडोनhof सूड़न पार्णंड णנड nowadays इन मैग जिन्स इन यंग एंग एंग्लिया और यहां पर इसमें जो थीम है यह थीम अगर हम लें जिस पर पूरी यह एक्स्ट्राक्ट जो है डिपेंड करता है वह एक कंपियर है इंडियन इसके मेरिट को महतमा गांधी जो है वह बताते हैं पहला परेग्राफ चलते हैं इंडियन सिविलाजेशन and culture I believe that the civilization India has evolved is not to be bitten in the world मैं यह मानता हूँ कि जो civilization भारत के अंदर जो सब्ता भारत के अंदर विक्सित होई उसे वर्ड में कहीं भी कोई civilization नहीं हरा सकता कोई मात नहीं दे सकता कुछ भी जो है इसके बराबरी नहीं कर सकता जो बीज हमारे पुर्वज ने बो दिये रोम वेंट ग्रीस शेर्ड दा सेम फेर रोम चला गया रोम बरबाद हो गया ग्रीस के साथ युनान के साथ भी वही हुआ जो है पुराने रूलर्स है एजिप्ट के मिसर के उन्हें हम फेरो कहते हैं जपेन हैस बिकम वेस्टर नाइज जपेन जो है वेस्टर नाइज हो गया ऑफ चाइना नथिंग कैन भी सेट चाइना के बारे में कुछ भी नहीं कह सकते हैं बट इंडिया इस्टिल सम्हाव और अदर सांड़ फांडेशन लेकिन इंडिया जो है बिलकुल अपने नियू पे वैसे ही आडा रहा यूरोप के जो लोग है रोम और यूनान रोम और यूनान की जो लिटरेचर है जो कृती है जो राइटिंग है इसे कॉफी करते हैं इंगलिश लोग इंगलिश लेकिन वह यह नहीं जानते कि यह दोनों जो है आज उनकी जो जो मर्यादा पहले थी वो आज नहीं है यहाँ पर रोम विच एग्जिस्ट नू लॉंगर इन देर फॉर्मर ग्लोरी सेम से मपने मर्यादा में आज यह दोनों नहीं है और यहाँ कोपी करते हैं यहाँ सोचते हैं कि जो भी गलती उन लोगों ने की उस गलती को हम नहीं दोहराएंगे और यही है उनकी पिटियाबल कंडिशन यानि दैनिये इस्थे थे इस फर्स्ट पेरेग्राफ में हमने देखा कि कैसे इंडियन सिवलाईजेशन को कोई दूसरा सिवलाईजेशन नहीं हरा सकता रोम बरवाद हो गया, ग्रीस बरवाद हो गया, फेरो की जो शक्ती है वो खतम हो गई, जैपन जो है विस्टरनाइजड हो गया और चाइना का तो कुछ कहाई नहीं जा सकता, और यह जो यूरोपियन्स हैं, यह किसकी कॉपी करते हैं रोम और ग्रीस की, जिनकी सबता पूरी पिटियबल कंडिशन है, ओके, दूसरे पराग्राफ में देखते हैं, इन दम मिट्स अफ आल दिस, इन सब के बीच, इंडिया रिमेन इम्मोवेबल, और इस हर ग्लोरी, इन सब के बीच में भारत जो है बिल्कुल अडिग रहा, और यही जो है इसकी मर्यादा है, शान है, एक आरूप जो है, भारतिये लोग पर यह लगाई जाती है, कि वह अपने आपको असानी से चेंज नहीं कर सकते हैं, कि वह मन बुद्धी होते हैं, अज्यानी होते हैं, अंसिविलाइज होते हैं, and you know, they cannot be changed easily themselves, तो यह हम पर आरूप लगती है, ओके कि हम जो है, कोई भी, changes जो है, we cannot adopt the changes, it is a charge really against our merit, यह जो चार्ज है, यह आरूप जो है, हमारे जो भी गुण है, उसके बिल्कुल बिरुद्ध है, हमने जो भी टेस्ट किया है, और पाया है, किस चीज़ पर पाया है, एन्विल of experience, एन्विल कहते हैं, ब्लैक स्मित के पास जो लोहे का टुकड़ा होता है, जिस पे वो गरम किसी भी धातु को रखकर, चोट देकर, हैमर से, उसे कोई shape देता है, उसे हिंदी में निहाई कहते हैं, ओके, तो उस पे जो हमने experience लिए है, यहां कहने का अर्थ यह है, कि हमारी जो experience है, हमने काफी अच्छा experience लिया है, इसलिए हम खुद को साहस नहीं करते हैं, कि हम खुद को change करें, क्योंकि हमारे पस जो है, already we have ability, so we needn't change ourself, ओके, यहां पर यह चीज़ है, Many thrust their advice upon India, and she remain steady, बहुत से लोग जो है, यह advice डालते हैं भारत पे, भारत जो है, बिल्कुल सेम सेम अपने direction में चलता रहता है, ओके, यह सीधा बिल्कुल रहता है, This is her beauty, यह इसकी जो सुन्दरता है, it is the sheet anchor of our hope, यह हमारी जो आशाएं हैं, उसकी security है, परहरी है, यह हिफाज़त करता है, हमारी hope को यह हिफाज़त करता है, Third number paragraph, civilization is that mood of conduct which points out to man, the path of duty, civilization जो है, conduct का, एक बहवार का जो है, एक साधन है, एक परकार है, जो बताता है, कि इनसान जो है, अपने कर्तब के रास्ते पे कैसे चले, Performance of duty and observance of morality are convertible terms, जो duty का performance करना, या morality का अनुसरन करना, यह दोनों जो है, एक दूसरे में, convertible term है, convertible का मतलब जो convert हो जाया, असानी से, तो एक दूसरे में यह convert होते रहते हैं, हम दोनों बहुत काफी मिलते जूलते हैं, duty का performance and observation of morality, ओके, to observe morality is to attain mastery over our mind and our passion, अगिर हम morality का ओलोकन करते रहें, तो हम अपने दिमाग और अपने passion पे, चाहत पे, इच्छा पे, बिल्कुल हम जीत हासिल कर लेंगे, ओके, so doing, we know ourself, और ऐसा करते हुए हम अपने आपको जानेंग, जानते हैं, ओके, the gujarati equivalent for civilization means good conduct, gujarati जो meaning civilization का होता है, वो अच्छा आच्रन, अच्छा वेहवार होता है, अगर यह definition बिल्कुल सही है, तो बहुत से राइटर ने जैसा दिखाया है, कि इंडिया को कुछ और सीखने की जरुवत नहीं है, क्योंकि यह जैसा है, वैसा ही इसे होना चाहिए, we notice that the mind is restless bird, यह हम notice करते हैं, कि जो दिमाग है, वो एक बेचैन चड़िया की तरह है, the more it gets, the more it wants, यह जितना पाता है, उतना ही चाहता है, and still remain unsatisfied, और फिर बिल्कुल unsatisfied है, तो satisfaction नहीं मिलती है, तुरिपती नहीं मिलती है, the more we indulge in our passion, जितना हम अपने इच्छा में लिपत रहेंगे, the more unbridled they become, वह उतना ही बेलगाम होता जाता है, हमारा दिमाग, हमारा दिल और हमारा दिमाग, our ancestors, हमारे जो पुर्वज हैं, therefore, इसलिए, settle limit to our indulgences, हमारी जो पुर्वज थे, इसलिए उन्होंने एक limitation डाली, कि हमारी जो है, हम किसी चीज में कितना involved रहें, कितना indulgences रहें, कितना lift रहें, okay, this saw, that happiness was largely a mental condition, उन्होंने देखा कि जो खुसी है, वो बयापक रूप से, दिमाग की जो है, वो अवस्था है, वो mental condition है, दिमागी अवस्था है, A man is not necessarily happy because he is rich, or unhappy because he is poor, एक जो इन्सान जो है, कोई जरूरी नहीं है, कि अमीर आदमी हमेशा खुस रहें, और गरीब आदमी जो है, वो नाखुस रहें, okay, The rich are often seen to be happy, जबकि ज़्यादा तर अमीर लोगों को नाखुस देखा जाता है, The poor to be happy, जबकि गरीब लोग जो होते हैं, खुस होते हैं, Million will always remain poor, और ज़्यादा तर जो लोग होंगे, वो गरीब ही रहेंगे, Observing all this, our ancestors dissuaded us from luxuries and pleasure, इन सब को देखते हुए, ध्यान में देते हुए, हमारे जो पुर्वज थे, उन्होंने जो है, वह हमें मना किया, हमें रोका, किस चीज़ से, luxuries और pleasure से, यानि विलासिता किसी ऐसी चीज में लिप्ट हो जाना, जिसकी जरुवत नहीं हो, या हद से ज़्यादा आनंद लेना, आनंदी थोना, और pleasure, खुशी, आनंद, ओके, we have managed with the same kind of plow as existed thousand of year ago, हम बिलकुल आज भी वैसा ही plow इस्तमाल करते हैं, जैसा हम एक हजार साल पहले करते थे, ओके, we have written the same kind of cottage that we had in a former time and our indigenous education remain the same as before, हमारे पास आज भी वैसे ही कुटिया है, जैसा पहले होती थे, और हमारा education system, हमारा घरेलू education system, आज भी वैसा है, जैसा पहले था, we have had no system of life-coding condition, हमारे पास कोई भी जो है, जीवन के असफर्दा की तरह असफर्दा नहीं है, life condition नहीं है, हम condition के पीछे नहीं भागते हैं, it followed his own occupation or trade and charged a regular wage, हम अपना ब्योसाय करते हैं और हम उसकी जो है मजदूरी वा पाते हैं, okay, it was not that we did not know how to invent, यह नहीं है कि हम नहीं पता है कि machinery का आविसकार कैसे किया जाए, लेकिन हमारे जो forefather थे, वो जानते थे, if we set our heart after such thing, अगर हमने अपने दिल को, ऐसे अपने हिर्दय को, ऐसे चीजों पर set कर लिया, तो we would become slips, तो हम क्या हो जाएंगे, नोकर हो जाएंगे, गुलाम हो जाएंगे, and loss our moral fiber, और हम अपना character जो है, वो लॉस कर देंगे, therefore, after due deliberation, इसलिए उन लोगोंने काफी सूच बिचारने के बाद, decided, यह निरना लिया, that we should only do, हमें वही करना चाहिए, जो हम अपने हाथ और पैर से कर सकते थे, या कर सकते हैं, they saw that our real happiness and health, consisted in a proper use of our hand and feet, उन्होंने देखा, कि हमारी जो real खुशी है, हमारा जो real health है, वह हमारा हाथ और पैर के proper इस्तामाल में है, the further region, that large city वरा snare, उन्होंने यह भी विचार किया, जो बड़े-बड़े शहर नगर है, वह एक तरह से फंदा है, जाल है, and a useless encumbrance, और एक जो है अन उपयोगी, ओके जो उपयोगी नहीं है, वह burden, बोज है, and that people would not be happy in them, और लोग जो है, उसमें खुश नहीं रहेंगे, and that people, and that the poor men would be robbed by Richmond, और यह जो गरीब लोग है, यह अमीर लोगों के द्वारा लूट लिए जाएंगे, they were therefore satisfied with small villages, इसलिए वो जो छोटे छोटे विलेज से काफी खुश थे, अपने छोटे से गहाँ से वो पूरी तरह से satisfied थे, they saw that king and their swords were inferior to the sword of ethics, and उन्होंने देखा कि जो राजा की जो तलवार है, वो कमतर है, कमजूर है किस से जो नीती की तलवार है, जो अच्छाए की तलवार है, okay, and they therefore help the sovereign of the earth to be inferior, इसलिए जो उन लोगों ने बल पे जीता, और जहां भी शासन किया, वो inferior, वो कमतर है, वो घटिया है किस से, रिशी से और फाकीर से, a nation with a constitution like this, एक राष्ट जिसका constitution ऐसा हो, is fitter to teach other than to learn from other, वो पूरी तरह से fit है, किसी दूसरे को सिखा है, उसी किसी और से सीखने की जरूरत नहीं है, okay, this nation had courts, lawyers, and doctors, but they were all within bounds, इस राष्ट के पास, जो है, court है, कछरी है, वकील है, डॉक्टर है, लेकिन सब की जो है, एक सीमा है, सब सीमा से बंदे हुए है, and everybody knew that, और सब यह जानते हैं, दिज प्रोफेशन वेर नोट पर्टिकुलरली सुपेरियर, कि यह सब जो प्रोफेशन, यह सब जो काम है, वह पूरी तरह से सुपेरियर नहीं है, बहुत ही उत्तम नहीं है, इसके अतरिक जो है, वकील और वैद जो है, वो भी लोगों को नहीं लूटते हैं, वह लोगों पे जो है, पूरी तरह से आशरित होते हैं, not their master, और अपने master पे नहीं, justice was tolerably fair, justice जो है, नियाय जो है, वह पूरी तरह से पारदर्सी है, ओके, पूरी तरह से सहनिये हैं, the ordinary rule was to avoid court, जो सधारन नियम है, कि court से avoid किया जाए, court से दूर रहा जाए, there were no doubts, यहां कोई भी जो है दलाल नहीं है, to lure people, लोगों को फुसलाने के लिए into them us may, this evil, two was noticeable, only in and around capital, इस तरह की जो बुराईया है, सिर्फ शहरों में देखने को मिलती है, okay, these common people lived independently, यह जो समान लोग है, वो बिलकुल independently रहते हैं, किसी पे भी depend नहीं होते हैं, यह आत्म निर्वर होते हैं, and followed their agricultural occupation, और वो अपने पेशा, जो किसी पेशा है, उसी में लगे रहते हैं, they enjoy true home rule, वो अपने घरे लिए और कानून का जो है, वो पूरी तरह से enjoy करते हैं, okay, next, the Indian civilization as described by me, has been so described by its votaries, जो Indian civilization, जो मेरे द्वारा वर्नन किया गया, वैसा ही वर्नन उनके द्वारा किया जाएगा, जो लोग इस पे भरोसा करते हैं, या जो लोग इसके अनुवाई हैं, या भक्त हैं, okay, in no part of the world, and under no civilization, have all men attained perfection, किसी भी, वोर्ड के किसी भी कौने में, या किसी भी civilization के अंदर, सारे लोग जो है, perfection पाले, ऐसा बिल्कुल नहीं है, the tendency of Indian civilization is to elevate the moral being, जो Indian civilization के परविर्ती है, शंता जो है, वह यह है, कि लोगों के नातिक्ता को बढ़ाएं, नातिक्ता, लोगों के अंदर अच्छाई को बढ़ाएं, धार्मिक परविर्ती को बढ़ाएं, स्प्रिच्वालीटी को बढ़ाएं, हुमनीटी को बढ़ाएं, ओके, that of the western civilization is to propagate immorality, जबकि western civilization जो है, वह किस चुछ को फैलाता है, immorality को, और नातिक्ता को, ओके, दल, दल लेटर इस गुड, गॉडलेस, दल लेटर इस गॉडलेस, जो बाद का है, वह बिना इश्वर का है, ओके, the former is based on, पहला जो है, वह बिलिफ इन गॉड, उसका विश्वास जो है, भगवान में है, इश्वर में है, so understanding and so believing, it behoves every lover of India to cling to the old Indian civilization, even as a child cling to the mother's breast, इसलिए हमें या समझते हुए और विश्वास खरते हुए, it behoves every lover of India, every lover, परतेख, इंडिया के lovers को, यानि चाहने वाले को जो है, अपने old civilization से बिल्कुल उसी तरह चिपक जाना चाहिए, जैसे एक बच्चा, जब उसे भूक लगती है, तो वह मा से चिपक जाता है, I am no hater of the West, मैं जो है, West का विरोधी नहीं हो, मैं पश्नी सबता का जो है, वह घरना करने वाला नहीं हो, I am thankful to the West, मैं West का जो है, धन्यवाद करता हू, बहुत से चीजों में, for many a thing, I have learned from Western literature, मैंने Western literature से बहुत से चीज़े सीखी है, but I am thankful to modern civilization, but I am thankful to modern civilization for teaching me, that if I want India to rise to its fullest height, I must tell my countrymen, frankly, यहाँ पे, लेकिन मैं modern civilization का है, पूरी तरह से thankful हो, कि उसने मुझे सिखाया, कि अगर मैं चाहूं कि हमारा India पूरे तरह से राइज करे, तो मैं यह अपने countrymen, पूरे निवासी, पूरे लोगों को असपस्ट रूप से कहना चाहूंगा, कि after years and years experience of modern civilization, modern civilization के वर्सो से वर्सो तक के experience मैंने यह सी कहा है, I have learned one lesson from it, and that is, that we must shun it at all cost, कि हमें जो है इस सभता से पूरी तरह से दूर रहना चाहिए, कुछ भी हो, किसी भी कीमत पे हमें western civilization से है, वह दूर रहना चाहिए, ओके, what is the modern civilization, modern civilization क्या है, it is the worship of the material, या वस्तु की पूजा है, material जिसमें हम materiality को ध्यान देते हैं, materialism को ध्यान में रखते हैं, भौतिक सूख को, या वैसी चीजों को जो हमें पल भर की खुशी जो देता है, ओके, it is the worship of the brutiness, जो हमारे अंदर दानों है, हमारे अंदर जो पशु है, हमारे पशु या कहने का अर्थ यह हुआ कि, इंसान का जो दिल और दिमाग होता है, वो positive और negative, negative की तरफ ज़्यादा भागता है, ओके, तो negativity जो है हमारे अंदर, कि हमें जो है आराम करना चाहिए, हमें बहुत आराम करना चाहिए, या हमें दूसरों का हक मारना चाहिए, यह सारी जो चीजें है, materiality से यह सारी चीजें आती है, और it is unadulterate materialism, और इसमें कोई मिलावड नहीं है, पूरी तरह से जो है, यह बहुत ही वाद है, वस्तू की जो है, वह पूजा है, and modern civilization is nothing, और modern civilization कुछ नहीं है, if it does not think at every step of the triumph of material civilization, अगर यह हर कदम पे एक वस्तू की सभता के बारे में नहीं सोचे, यानि development के बारे में नहीं सोचे, तो modern civilization कुछ नहीं है, okay, it is perhaps unnecessary, यह शायद अनावशेक है, okay, अनावशेक है, if not useless, अगर useless नहीं है, to weigh the merit of two civilization, दो civilization को एक दूसरे से, एक दूसरे पे तौल ना, okay, it is likely the West has evolved a civilization suited to its climate and surroundings, and similarly, we have a civilization suited to our condition and both are good in their own respective sphere, यहाँ पे जो है, यह शायद, वेस्ट, वेस्टर्न जो civilization है, वह उसके climate और वातावर्यन और सराउंडिंग के हिसाब से, वहाँ के लिए सही है, जिस तरह हमारे condition जो है, हमारे लिए सही है, and we have a civilization suited to our condition, जो हमारे condition से, हमारे civilization के लिए सही condition है, and both are good, और दोनों जो है, अपने अपने छेत्र में बिल्कुल अच्छे हैं, 13 नमर पैराग्राफ, the distinguished characteristic of modern civilization, is an indefinite multiplicity of human want, जो विशिस्ट लक्षान है, modern civilization के, वह एक अनिस्चित व्रीधी human wants के अंदर, यानि मनुस की जो चाहत यह लगातार बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, तो यह जो है modern civilization का अर्थ होता है, कि there is no limitation, okay, the characteristic of ancient civilization, और ancient civilization की जो characteristic है, is an imperative restriction upon and a strict regulating of these wants, जो ancient civilization है, जो पुरानी civilization है, उसकी सबसे बड़ी विश्यस्ता और लक्षान यह है, कि यहाँ पर जो है चाहत पर हम अंकुष लगाते हैं, okay, हम जो है अपने चाहत को regulate करते हैं, strict regulate कि हमें इसे रोकना है, कॉड़ा पूरी तरह से कि हम इन चीज़ों को ध्यान में नहीं रखेंगे, और उसे हम रोकेंगे, the modern और western insettiveness arises really from want of living faith in a future state and therefore also in divinity, इसलिए जो यह जो civilization है, modern और western यह पूरी तरह से अत्रिप्त हो जाता है, और इसमें जो कमी होती है, इसमें faith की और चाहत की जो है वह कमी नहीं रहती है, क्योंकि वह इससे अत्रिप्त रहता है, faith से चाहत से divinity से यानि इश्वर से दिवयता से इन सारी चीज़ों से यह दूर रहता है, जबकि प्राचिन जो सभता है या इस्टर्न जो civilization है यह सब हमारी इस चाहतों पर अंकुस लगाता है, और अंकुस लगाने के साथ जो है जब अंकुस लगता है तो हमारा faith जो है God की तरफ जाता है और divinity में हमारा भरोसा बढ़ता है, और divine power के आस्तितों पर हमारा भरोसा बनता है, कुछ जो है तुरंथ और बिर्लियंट जो अविस्खार हुए है modern invention modern जो अविस्खार हुए है उन्हें हम पूरी तरह से बरदास्त नहीं कर सकते हैं, लेकिन यह मुझे कहने में थोड़ा भी संदे नहीं होगा कि मन्नुस की जीत है उसकी सहन सिलता में है, वी आरे इंडेंजर हम खत्रे में है और बार्टरिंग बोलते हैं कि हम जब समान या किसी चीज़ का एक दूसरे से बदल करते हैं, कि हम अस्थाइख खुशी का बलिदान न कर दे एक टेंप्रोरी प्लेजर के लिए थोड़ी दर की खुशी के लिए, जैसा वेस्टन लोगों ने बहुत ही वंडर्फुल आश्टर जैनक डिस्कवरी किया है, वैसे ही हिंदुईज्म हैज मेड इस्टील मूर मार्वेलस डिसकवरी हिंदुईज्म ने भी बहुत अच्छे खोज की है, और वह खोज जो है, religion of the spirit or of the soul, यानि आत्मा की खोज, धर्म की खोज, और जो है, spirit, अंतरात्मा, आत्मा की खोज है, बट वी हैज नो आई फोर इस ग्रेट और फाइन डिसकवरी, लेकिन हमारे पास जो है, वो नजर नहीं है, कि हम इस फाइन डिसकवरी को पहचान सके, हम जो है, पूरी तरह से चोंधिया गया है, जो मेटेरियल प्रोग्रेस को देखते हुए, जो वस्तु की प्रोग्रेस बढ़ जा रही है, बढ़ी जा रही है, टेकनोलोजी आर गोईंग डेवलप डे बाई डे, ओके, दो डेट वेस्टर्न साइंस है मेर, जो से वेस्टर्न साइंस ने बनाया है, उससे हम पूरी तरह से चोंधिया गया है, I am not enamored of this progress, मैं इन प्रोग्रेस से पूरी तरह से मोहित नहीं हूं, इन्हीं मैं बिल्कुल अच्छा नहीं मानता हूं, इन फैक्ट वास्तों में, इत अल्मोस्ट सीम अज दो, गॉर्ड इन इज वीजडम है, प्रोग्रेसिंग अलोन दोस लाइन्स, सो डाट इट माइट फुल्फिल इस स्पेशल मीशन अफ प्रेस्टिंग दा अन्रस अफ मेटेरलिजम, और यह जो है, यह ऐसा लगता है, कि गॉर्ड जो है, और गॉर्ड की जो वीजडम है, उन्होंने पूरी तरह से इंडिया को इस प्रोग्रेस के लाइन पे बढ़ने से रोक दिया है, ताकि इंडिया का जो मिशन है, इंडिया जो है, पूरी तरह से इस बहाव में, मेटेरलिजम के बहाव में ना बह जाए, एड़ी तेनिस्ट और यह गवाह है और फॉल फॉल अपढ़ बेविलोनियं की सब्हट है शिरियन की सब्हता परसीन और एजिप्शियन जो है यह सारी इतनी भी सापता है थे यह पूरी तरह से क्रस्ट कर गए लेकिन आज भी इंडिन शिविलाइडेशन जो है यह यह क्या आप उन्हें कहीं आज पाते हैं The Italy of Gibbon Gibbon के Italy को Gibbon जो है एक राइटर है English writer है English historian है और उन्होंने एक history की book लिखी The Decline and the Fall of Roman Empire तो उन्होंने जो लिखी है तो यहाँ पे Gibbon का Italy जो है कहा है और rather the ancient Rome और पुराना जो प्राचिन रोम है वो कहा है For Rome was Italy जो रोम जो था वो है इटली का था Okay Go to Greece यूनान जाएं Where is the world famous Atic civilization Atic civilization जो है यूनान की सबता वो कहा है Atic civilization Then coming to India अब भारत आएं आप Let one go through the most ancient records And then look around you And you would become Constrained to say Yes, I see here ancient India Still living अब यहाँ पर आएं और किसी भी पुरानी record को अपले दास्तवेज को लें और उससे देखें पढ़ें और उसके बाद आप अगल बगल देखें आप देखने के बाद कहने पे मजबूर हो जाएंगे कि हाँ इंडिया आज भी जिन्दा है आऊके Yes, I see here ancient India is still living कहने पे मजबूर हो जाएंगे ओके ट्रू त्यर वर डंग हीप्स यह सच है कि यहाँ वहाँ जो है डंग हीप्स है डंग हीप्स जो गूर के जो बनते हैं ओके जलाने के लिए गैंठी जिसको कहते हैं या गोबर का धेर जो है डंग हीप गोबर और उसे डंग केक कहते हैं and here and there but there are rich treasure buried under them लेकिन जो है बहुत ही bहुत ही जो है rich treasure जो है treasure जो है, treasure यनिक खजाना बहुत ही बोरा खजाना बहुत ही धनी खजाना जो है उसके अंदर दबा हुआ है and the reason why it has survived is that the end which Hinduism said before it was not developed along material but spiritual line और यह इसलिए आज तक developed है कि Hinduism जो है materialism का जो direction है जो line है उस पे ना आगे बढ़ते हुए वो spiritual line पर आगे बढ़ा आत्मिक line पर जो है वहाँ आगे बढ़ा our civilization हमारी सब्दा our culture हमारी संस्कृती our सवराज हमारा सवराज depend not upon multiplying our wants wants को चाहत को बढ़ाने में नहीं रहा जिसे self indulgence कहेंगे यानि खुद से किसी चीज़ में लिप्त रहना but upon restricting wants लेकिन इन चाहतों को restrict करने में पाबंदी लगाने में जिसे self denial कहते हैं European civilization is no doubt कोई शक नहीं suited for the European European के लिए जो है वा बिल्कुल suitable है but it will mean wrong for India if we endeavor to copy it लेकिन या हमारे लिए पूरी तर से बरवादी होगा अगर इसे हम copy करते हैं नकल करते हैं this is not to say that we may not adopt and assimilate whatever may be good and capable of assimilation by us लेकिन यह नहीं it is not to say यह नहीं कहा जा सकता है यह नहीं कहा जाएगा कि हम जो है उन चीजों के एडॉप्ट नहीं करेंगे जो इससे मिलते जोलती हैं और जो चीजे अच्छी हैं और जिन्हें हम एडॉप्ट करने के लाइक हैं तो उन्हें हम एडॉप्ट कर सकते हैं European को भी उन चीजों से दूर रहना चाहिए जो उसके अंदर बुराई है जो उसके अंदर गुसी हुई है उससे उन्हें भी दूर रहना चाहिए और उन्हें भी एकसेप्ट करना चाहिए अगए दूर इन्सेश घूर्च फेर मेट्यरियल कमफर में लगातार दो नहीं ओना राये हैef और नहीं पूर्म एकसेप्ट पर्येंदेदर रहुद काखेडक उसके छोज में लगातार वो फिसाफ़ काय क्या मिर्था हो थी एक बस्達 ए Kyle PARC BY जाते है और या जम्हू काया और मैं कहने का पूरी तरह से साहस करता हूँ, कि that the European themselves will have to remodel their outlook, उन्हें जो है, अपना outlook, ड्रिस्टी जो है, खुद से change करना होगा, if they are not to perish under the weight of the comfort, वो अगर चाहते हैं कि इस आराम के तले, खुद न दब जाएं, to which they are becoming slaves, वो अपने आपको गुलाम न बना लें, अगर वो चाहते हैं कि गुलाम न बने, तो उन्हें अपने outlook को जो है, वो पूरी तरह से change करना होगा, it may be that my reading is wrong, यह हो सकता है, कि मैंने जो पढ़ा है, वो गलत हो, but I know, मैं जानता हूँ, that for India to run after the golden fleece, is to quote certain death, तो निश्ची तुरूप से वह मौत को बुलाता है, the golden fleece, जो है, यह already, meaning, meaning के जो बीडियो मैंने बनाई है, okay, वहाँ पर जाकर, the golden fleece की मैंने story, वहाँ समरी वहाँ पर डाला है, वहाँ से देख सकते हैं, कि golden fleece, जो है, एक भेड जो है, वह है, और भेड की जो खाल, उन, उसे golden fleece, कहते हैं, क्योंकि वह gold color का होता है, और यह जो भेड था, वह उड़ता था, okay, तो यह बहुत बढ़ी story है, जिसमें Jason character होता है, और ATS, तो यह media, तो आप जाके वहाँ पर चाहें, तो आप देख सकते हैं से story को, वैसे golden fleece, जो है, बहुत tough work है, क्योंकि यह golden fleece को पाना, और golden fleece, जो है, पूरे dragon के द्वारा, जो है, उसकी सुरक्षा की जाते थी, okay, let us engrave on our heart, हम अपने heart पे जो है, वो लिख लें, उत्केर लें, okay, the motto of a western philosopher, Today, it is certain that the million cannot have high living, and we few who profess to do the thinking for the message, run the risk, आज जो है, यह निश्चित है, कि बहुत जादा जो लोग है, वो high living के बारे में, यानि उची जीवन स्टाइली के बारे में नहीं सोचते हैं, लेकिन हम जो कुछ लोग सोचते हैं, और जो जादा लोगों के बारे में सोचते हैं, हम यह खत्रा मोल लेते हैं, इन वील सर्च आफ्टर हाइई लिविंग और मिसिंग हाइई फिंकिंग, हम हाइई लिविंग अंगर जीएं, और उसमें जो हैं हाइई फिंकिंग ना हो, तो यह निरर्थक हैं, okay, civilization in the real sense of the term, consists not in the multiplication, but in the deliberate and voluntary restriction of want, civilization जो एक सच्छे sense में, यह नहीं है कि चाहत को बिलकुल, सीमा हीन चाहत को बढ़ाया जाए, जिसकी कोई सीमा ना हो, बलकि यह है कि उसे रोक दिया जाए, उसे उसे जो है restriction लगाया जाए, okay, this alone increases and promotes contentment, यही जो है अकेला बढ़ावा देगा, और बढ़ाएगा संटुस्टी को, real happiness को, और capacity for service और सेवा के भाव को, a certain degree of physical harmony and comfort is necessary, निश्चित सीमा तक जो है भहुतिक सुक्की जरुत होती है, but above a certain level, it becomes a hindrance in a state of help, लेकिन एक निश्चित लेबल के बाद, यह जो है एक रुकावट बन जाता है, बाधा बन जाता है, ना कि एक help सहाएक रहता है, ओके, therefore the ideal of creating an unlimited number of wants, and satisfying them, seek to be a delusion and snare, इसलिए जो है, the ideal of creating an unlimited number of wants, जो है हम एक आदर्स बनाएं, जो हम बहुत से ज़्यादा चाहत को develop कर लें, जो unlimited हो, and satisfying them, और उन्हें जो है satisfy करते हुए, यह लगता है, to be a delusion, एक भरम लगता है, एक भ्रांती लगता है, एक जाल लगता है, एक फंदा लगता है, the satisfaction of one's physical need, even the intellectual needs of one's narrow self, must meet a certain point, a dead stop, जो satisfaction, हमारे भौतिक, physical needs, जो हमारी भौतिक आउशक्ता है, और जो हमारी बौतिक आउशक्ता है, intellectual जो हमारी needs है, यह कहीं ना कहीं जाकर, एक निश्चित बिंदू पर जाकर, दोनों को समाप्थ हो जाना चाहिए, अगर यह एक सीमा पर समाप्थ नहीं होगा, तो क्या होगा, before it, समाप्थ होने से पहले, degenerates into physical and intellectual voluptuousness, यह जो है एक विलास पुन्ता को जनम देगा, यानि आदमी विलासी हो जाएगा, आदमी इधर उधर खो जाएगा, तो इसलिए एक सही निश्चित पॉइंट पर जाकर, इन्हें खत्म हो जाना चाहिए, intellectual needs जो हमारी बौधिक जरूरत है, और जो हमारी physical जरूरत है, a man must arrange his physical and cultural circumstances, एक मनुस्थ को जो है एक ऐसा वातावरन arrange करना चाहिए, कि वह अपने बहुतिक और cultural वातावरन ऐसा तयार करे, so that they do not hinder him, जो उसे न रोके, न रोकता हो in the service of humanity, मनुस्थ की सेवा करने में, on which all his energies should be concentrated, और उनकी सारी जो एनर्जी है, उस पे concentrate हो वह उसको न रोके, ऐसा जो है एक वातावरन, जो है, ऐसा arrange करना चाहिए, तो हमने Indian civilization and culture लेका, Indian civilization and culture जो है मात्मा गांधी के द्वारा लिखी गए है, and we have seen that most of places, there is a comparative study of Indian civilization और Eastern civilization, as well as Western civilization, तो दोनों के बीद जो distinction है, उस distinction को हमने देखा, कैसे हमारे जो ancestors हैं, उन्हों seeds को बोया, और उस seeds को बोया, और उसे हम आज फॉलो करते हैं, और Indian civilization जो है, वह आज भी जिन्दा है, जब कि Western civilization पूरी तरह से, वो materiality हो गई है, material centrate हो गई है, if you have to write summary, then it's not very difficult work, because you should write firstly, some key words like Indian civilization and Western civilization, some terms related to Indian civilization, some Western civilization, both are vice versa, okay, in Indian civilization, morality is there, but immorality is there, our ancestor, what's the opinion of our ancestor, and what is Indian civilization, what is Western civilization, materialism one, on one side there is materialism, but in Indian civilization, there is morality, immorality there, morality here, spirituality is here, when you start to write summary, of this chapter, then you should start like this, Indian civilization and culture, is written by Mahatma Gandhi, who, is popularly, known as, Bapur, and the father of nation, और जितनी भी, introduction से आप कुछ पॉइंस को, वहाँ पे निकालेंगे, you can also give reference, to his work, and autobiography, my experiment with truth, and young India, and what is the theme of this work, तो theme भी विलकुल, जो है क्लियर है, crystal क्लियर है, theme में, Indian civilization, western civilization, our ancestor, materiality, and spirituality, this, this type of things, are here, इनको आप माइं में रखके, start करें, और इसमें, जो है कैसे, सभथा जो है, पुरानी सभथा, जो, विच वर वेरी डेफलप, at that time, Roman civilization, and Greek civilization, Persian civilization, all of them, were on pick, earlier, but now, all, all world decade, only Indian civilization, is still alive, तो यहाँ पर यह करके, आप लिखते हुए, वैसे मैं जो पर सम्मरी, इसकी कराऊंगा, तिन, you have not to, you know, memorize, only, only certain points, if you keep in your mind, then definitely, easily, you can write summary, and you can also answer any question, either, it is MCQ, or, short type question, or long type question, or any type of questions, you feel really very comfortable, and coziness, to answer the question, because the method, which I am using, really, it helps you a lot, उम्मिद करता हूँ, यह वीडियो काफी अच्छी लगी होगी, अगर आपने लाइक नहीं किया, तो इसे लाइक और सब्सक्राइब कर रहे, और आपने दोस्तों को बताएं, क्योंकि मैं जो है, अब अच्छी अच्छी वीडियो जो है लेकर आऊंगा, तो थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो, क्योंकि मैं जो है,